आखिर शिवी ने वो कहा जिसकी उम्मीद नहीं थी और बातों बातों में शिवी ने वो सच बताया जो सबको यकीन था सपना और शिवी के बीच में कुछ हुआ है। तो क्या हुआ है, आइए इस वीडियो के माध्यम से मैं सच बताती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं मधुलिका आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel जिसका नाम है Madhulika up rbl। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, शिवी शिवी और सपना के बीच में बहुत ज्यादा बातें हो रही हैं कि आखिर सपना जो है क्यों छोड़ के गई ग्वालियर और शिवी और सपना के बीच में ऐसा क्या हुआ जो शिवी सपना को अनफॉलो की है। बल्कि शिवी ने एक ब्लॉग डाला जिसमें उसने बताया है कि हम लोगों के बीच में ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से हम लोग एक दूसरे से अलग हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोगों को पूरा सब कुछ सच और एक एक बातों का खुलासा होगा। सबसे पहले तो ये बता दें कि सपना ने ग्वालियर क्यों छोड़ा, क्योंकि सपना ने अपने वीडियो में बता चुकी है कि रीजन क्या है ग्वालियर छोड़ने का, कि मेरी बच्चों बच्चियों की सेफ्टी मतलब सेफ्टी के कारण, क्योंकि उसका जो रेंट पे लेके रह रही थी वहाँ की जो उसकी सोसाइटी थी वो मेन रोड से थी और उसने बताया मेरा कांच का पूरा वो था, तो मेरी बच्ची की सोसाइटी मतलब सेफ्टी के लिए शिवी इतना बड़ा झूठ बोलेंगी, किसी को यकीन आया? मगर कहते हैं ना, सच्चाई नहीं छुपती है। शिवी शिवी ने झूठ बोला और एक वीडियो में झूठ बोला, दूसरे में तो सच आ ही जाएगा। और फिर कहते हैं रिएक्शन चैनल वालों की आंखें बहुत बड़ी होती हैं, हर एक चीज तहे तक जाते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, शिवी और सपना इस टाइम पे अलग हैं, दोनों दोनों अलग हैं, क्योंकि जब सपना जो है आई थी ग्वालियर, सपना जब ग्वालियर आई थी तो सबसे ज्यादा अगर सपोर्ट किया था तो शिवी ने सपना का सपोर्ट किया था, शिवी ने किया शिवी की फैमिली की। आए दिन हर दूसरे तीसरे दिन शिवी सपना से मिलती, सपना शिवी से मिलती। मगर ऐसा क्या हुआ दोनों के बीच में जो इतनी ज्यादा गहरी दोस्ती थी वो दोस्ती चल नहीं पाई। सिर्फ और सिर्फ डेढ़ महीने में सपना को ग्वालियर छोड़ना पड़ा। और दोस्तों, कहा जा रहा है सपना की बेटी का एडमिशन नहीं हो रहा था जुलाई में, क्योंकि नवंबर और दिसंबर में फॉर्म आते हैं, फरवरी में न्यू एडमिशन होते, फरवरी मार्च में, यानी फर्स्ट अप्रैल से क्लासेस शुरू हो जाती। मगर शिवी के घर वालों की सपोर्ट की वजह से ही उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, तब जाके सपना की बेटी का अच्छे स्कूल में एडमिशन हुआ, जिसके एडमिशन में इतना खर्चा हुआ हो, फ़ी इतना सोर्स लगवाई हो शिवी, तब जाके उनकी बच्ची का एडमिशन हुआ और सपना ने उन्हें बीच रास्ते पे छोड़ के चली गई। तो दोस्तों, जैसे कि हम लोग देखें, सपना ने अनफॉलो शिवी को नहीं किया, मगर शिवी ने अनफॉलो किया है। शिवी का ब्लॉग आया, हम सभी लोगों ने देखा, उस वीडियो में शिवी कह रही हैं कि नहीं, यहाँ तक कि शिवी जो है, कह तो रही नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मगर यहाँ तक शिवी सपना का नाम लेने में कतरा रही थी, नाम नहीं लेना चाह रही थी। और लास्ट में उसने नाम लिया। नहीं तो ऐसे हर एक बात पे सपना दी सपना दी ये, सपना दी वो, सपना दी। मानते हैं कि शिवी की पहचान सपना से हुई, क्योंकि शिवी को कोई नहीं जानता था। जब सपना आई उनकी लाइफ में, तब सब लोग जानने लगे। नहीं तो शिवी को कौन जानता था, कोई भी नहीं जानता था। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता, ये बात शिवी ने कहा कि मुझे ब्लॉगिंग करने में और यूट्यूब के पैसों की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शिवी के जहाँ तक मुझे मालूम है, शिवी की कई फैक्ट्री चल रही उनका एक हॉस्पिटल भी चल रहा, यानी अच्छा खासा बिजनेस है। उनके जे उनके देवर भी हैं और उनके ससुर और उनके शिवी के हस्बैंड खुद शायद डॉक्टर हैं या फिर हॉस्पिटल के में देख रेख करते हैं, उनके यहाँ उनका हॉस्पिटल बड़ा सा चल रहा। तो दोस्तों, शिवी ने उस दिन वीडियो डाला, उसने कहा ऐसा कुछ नहीं, मगर शिवी मुंह से तो बोल रही थी ऐसा कुछ नहीं, मगर शिवी की आंखें बता रही थी कि शिवी झूठ बोल रही है कि ऐसा कुछ नहीं। शिवी ने, अगर आप लोगों ने ध्यान दिया होगा तो शिवी ने कई बार उस वीडियो को कट कट करके, क्योंकि जब शिवी की वीडियो हम लोग देख रहे थे लग रहा था अब शिवी की आंखें आंसू छलकने वाले हैं, अब आंसू छलकने वाले, अब आंसू छलकने वाले, मगर शिवी ने कट कर करके वो वीडियो कंप्लीट किया। दोस्तों दोस्तों शिवी ने कहा कि जैसे कि मुझे जब मैंने सबकी वीडियो देखी मेरे बारे में ऐसा हो रहा वैसा हो, पहले दिन जब शिवी ने एक ब्लॉग डाला उसमें सपना का नाम भी नहीं लिया। उसने कहा कि मैं किसी की ज़िंदगी से क्या मतलब वगैरह वगैरह, मैं किसी की ज़िंदगी में नहीं, सबकी अपनी अपनी ज़िंदगी है, जिसको जैसा जीना है वैसा चलेगा वैसा होगा। मगर दोस्तों यहाँ पक्का यकीन से कहा जा सकता है शिवी और सपना के बीच में कुछ तो धमाका हुआ है।
कुछ तो हुआ है, छोटा मोटा नहीं हुआ, बड़ा ही कुछ हुआ, मगर हुआ है। इस बात को देखो, क्या सपना इस बात को नहीं बता सकती? सपना के पास ये सारी वीडियो नहीं पहुंच रही होंगी कि शिवी और सपना का क्या है। सोशल मीडिया पे रिएक्शन चैनल वाले वीडियो डाले, आखिर शिवी और सपना क्यों अलग हैं, क्यों? जो बंदी जो बंदी हर वक्त हर वक्त जो बंदी साथ देती थी सपना का, सपने के, सपना के बुरे वक्त पर सबसे ज्यादा साथ दिया तो सिर्फ और सिर्फ शिवी दी। क्योंकि सपना ने जब अपना ससुराल छोड़ा था तो शिवी एक ऐसी इकलौती बंदी थी जिसके यहाँ सपना ने तीन दिन बिताए थे, तीन दिन पूरा बिताए थे। और शिवी और शिवी की फैमिली सब लोग मिल के सपना को रेंट में घर भी दिलवाए थे। जो भी सामान था सपना का शिवी खरीदवाई थी। जब भी जरूरत रहती थी अपनी गाड़ी लेके पहुंच जाती थी, उसके घर वाले भी सपोर्ट करते थे। मगर दोस्तों ऐसा क्या हुआ जो सपना और शिवी में इतनी दोस्ती जो थी इतनी ज्यादा दुश्मनी बदल गई। सपना के इंस्टाग्राम अकाउंट में मैंने खुद जाके देखा, शिवी के देखा, सपना जो है शिवी को फॉलो की है, मगर शिवी सपना को अनफॉलो कर दी है, बल्कि लखन जी को फॉलो की है, अंशु को भी फॉलो की, मगर सपना को अनफॉलो की। जो दोस्त हर वक्त अपनी दोस्त के पीछे रहती थी, सपना दी सपना दी सपना दी कहते कहते शिवी का मुंह नहीं दर्द होता था। वो बंदी जब सपना ग्वालियर छोड़ के गई तो शिवी नहीं गई, जो हर दूसरे दिन तीसरे दिन जो पहुंचती रहती थी, और फिर इतनी दूर भी नहीं है I think हमको लगता, जहां सपना रेंट लेके रह रही थी वहां से शिवी का घर इतना दूर भी नहीं था, क्योंकि जिस हिसाब से शिवी हर दूसरे तीसरे दिन जाती थी, तो जिस दिन ग्वालियर से सपना गई है उस दिन शिवी क्यों नहीं आई? और शिवी ने तो कह दिया नहीं हमारे उनके बीच में कुछ नहीं है, शिवी ने कहा ऐसा कुछ नहीं है, मगर शिवी ने ये नहीं कहा कि हमारे दोनों लोगों की दोस्ती कभी नहीं टूटेगी, मैं और सपना दी बहुत अच्छी दोस्त हैं, हम लोग एक बहन है, सपना दी मेरी बहन जैसी है या बहन है बड़ी, हम लोगों के बीच में कभी वो ऐसी दोस्ती नहीं टूटेगी और ना ये बहन का रिश्ता टूटेगा, ऐसा कुछ शिवी अपने वीडियो में नहीं बोली।
शिवी ने केवल ये कहा, गोल मोल करके बात की है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, वगैरह वगैरह। और वो ले देखिए, यहाँ तक कि देखा गया शिवी सपना का नाम लेना नहीं चाहती थी। मजबूरी में शिवी जो है सपना का नाम ली है। तो दोस्तों, इसमें तो कुछ बड़ी बात हुई है। मैं जब सपना की वीडियो के नीचे कमेंट देखती हूँ, उसमें से कम से कम 80 परसेंट लोगों के कमेंट यही होते हैं, सपना तो है ही ऐसी है, सपना तो ऐसी ही है ये। इसने अपने सबसे पहले भोले सास ससुर को फंसाया लोगों की नजरों में कि ये लोग कितने गंदे हैं, फिर उसके बाद उनको छोड़ दिया। सबसे पहले तो अपने गए हुए पति को, उसमें कमेंट था कि सबसे पहले अपने गए हुए पति को लोगों के सामने बदनाम किया, वो पति जो इस दुनिया में नहीं है। अरे ये काम तो कोई नहीं करता, जो इंसान इस दुनिया में है नहीं, मरे हुए पतियों को, पति को लगभग मिलियन में लोगों ने गाली दी, गलत बोला कि सूरज ने बहुत गलत किया। सबसे बड़ी गलती तो ये। दूसरी उसमें कमेंट में था कि दूसरा बूढ़े सास ससुर को छोड़ा, और वो सास ससुर अगर चाहे तो बगल में जो पड़ोसी उनकी वीडियो बनाते हैं उनके माध्यम से सारी बात रख सकते हैं, अपनी झूठ में ही बता दें कि इन्होंने ऐसा किया वैसा किया, मगर वो लोगों ने कुछ नहीं किया। इनको सिर्फ और सिर्फ अपने हिस्से की पड़ी थी, वही लोगों को दिखाना चाहती थी। अरे भाई हिस्सा क्यों दे, क्योंकि आज आप कह रहे हो मुझे दूसरी शादी नहीं करनी, कल क्योंकि आ, भाई दिमाग है, माइंड कब चेंज हो जाए किसी का कुछ नहीं। जैसे आपने कहा था कि कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, कुछ भी का बहुत कुछ हो सकता, कुछ भी हो जाए, मैं इन बूढ़े माँ सास ससुर को नहीं छोड़ूंगी, मैं ही इनका बेटा हूँ, मैं ही इनकी बहू हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ, तो कुछ भी हो जाए मैं इनको कभी छोड़ के नहीं जाऊंगी। एक साल भी नहीं बीता, छोड़ के चली गई। फिर उसके बाद आई बात अंशु की। अंशु को कहा कि ये मेरी बेटी है, अंशु मेरी जान है, अंशु मेरी ये है, अंशु है तो मैं ऐसी हूँ, अंशु है तो मैं अंशु को भी छोड़ दिया, अंशु को भी बदनाम कर दिया। अब अगर वो लोग अभी से आपको दौलत दे दे तो आपका क्या भरोसा है, कल को आप जो है उसको भी तो धोखा दे सकते हो, भाई तीसरी शादी कर लो, उनका जितना दौलत है धन है सब वो आपके पास में रहेगा उसको। तो बुढ़ापे में अगर वो लोग अपना सहारा एक दौलत के माध्यम से ढूंढ रहे हैं तो उनके पास होना चाहिए ना भाई। आजकल कहते हैं पैसे हो, किसी के पास पैसे हो तो कुछ भी काम, अगर बूढ़े माँ बाप है तो पैसे दे के किसी से कुछ काम करवा लेते, क्योंकि ना तो उनका बेटा है बड़ा और ना ही उनके पास छोटा बेटा है। तो आपको क्या लगता है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा जो ये कमेंट आ रहे हैं निगेटिव। और फिर उसके बाद आई अब शिवी की बारी। शिवी को भी सपना ने धोखा दिया, छोड़ दिया और शिवी को भी बदनाम कर दिया और बच्चे लाखन जी लाखन को भी बदनाम करेंगे। तो दोस्तों ऐसे कमेंट है सपना के लिए कि सपना तो है ही ऐसी है, सपना ने तो सोच ही के रखा है कि जिसकी जिंदगी में जाना, कुछ दिन रहना फिर उसको छोड़ देना। तो शिवी हो सकता है इसलिए खुल के बात नहीं कर रही हो कि सपना की लाइफ में तो ऐसे सारे लोग उसको गंदा बोल रहे हैं, उसको ऐसे बोल रहे हैं, और मेरी बात करने से और भी शिवी की सपना की जिंदगी में प्रॉब्लम हो आ सकती है और भी लोग निगेटिव कमेंट करेंगे, इसीलिए शिवी कुछ भी सपना के बारे में बता ही नहीं है, मगर उसकी आंखें और उसका फेस देखने से पता चल रहा था शिवी बहुत रोई है। जब वीडियो बना रही थी तो कट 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 करके लग रहा था अब रोने वाली है, फिर कट कर दी, अब रोने वाली, फिर कट कर दी। तो दोस्तों इधर शिवी को भी गलत लोग कर रहे हैं, उनके कमेंट कर रहे हैं, उधर सपना को ज्यादा निगेटिव कमेंट कर रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग किसके सपोर्ट में हैं, आपको क्या लगता है सपना और शिवी के रिश्ते में क्या हुआ जिसकी वजह से शिवी और सपना अलग हुए? और सपना जो है, क्या सपना को इतनी जल्दी थी? अरे अक्टूबर हो गया, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, फरवरी में बच्चों के एग्जाम हो जाते, मार्च में छुट्टी होती, तो क्या सपना तीन चार मंथ नहीं रुक सकती थी? ऐसे कमेंट थे। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखें, मस्त रहे, स्वस्थ रहे। और छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में न्यू हो तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और दोस्तों मैं trending टॉपिक पे वीडियो बनाती हूँ, तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे फॉलो कर लीजिएगा। और आप लोगों को कुछ भी पूछना है तो आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे भी जा सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है मधु शर्मा फाइव बारियल आगे टू, वहाँ जाइए और मुझे।